मोदी जी आठ परिवर्तन यात्रा के साभ़से जीपूर में पदार रहें को लाखों की तादाद में पब्लिक आरी है गाडियों का फिल चारू टरफ जिदर भी देखो जिदर गीजाने पब्लिक यी पब्लिक नजर आरी है तो इससे लगता है कि राज्तान में तो परिवर्तन होगा ही देश में परिवर्तन होगा दोसों में से कितनी विदानसभा सीटों पे आप लोग जीत होगे 165 की उमीद है 165 सीट पे आम लोग जीत जाएंगे जो 33 परचेंट महिला अरक्षन दिया गया है उससे कितना फर्क पड़ने वाला है पूर में और अब जो महिला अरक्षन मिला उससे कितनी सीटों पर फर्क पड़ेगा आज मोदी जी का जो स्वागत करेगी वो महिला के साब से स्वागत होगा महिला यह बड़ी जो बढ़ संकल रेली का जिस प्रकार का आगाज हो रहा है निशित रूप से राजस्तान से कांग्रेस के भागने के संदेश बेंगे आज लगवक दो लाक से जादा भारतिया जनता पार्टी के कारिकरता किशान उपस्तित होंगे और निशित रूप से दो जार तैभीस और दो जार जो अगैं निशित रूप से यह कॉंग्रेस सरकार की के अंतिम कील साबिट होगा और जिस प्रकार से कारिकरता उम्डा है जिस प्रकार से जन उम्डा है मैं समझता हूँ यहां से नई उर्जा लेकर के 2023 में कॉंग्रिस का सफाय करने का संकर्प लेकर के जाने वाला है कॉंग्रिस के कुशासन से जनता त्रस्त है और आज तो हमारे मारदशक पढ़ने दिंद्याल उपादिया जी का जनम दिन है दोस्तों विदान सभा सीटों में से कितनी विदान सभा पर उम्मीद है क्या आपका आने की हम तीन चोथा यह बहुमत प्राप्त करने जा रहा है देगे जैपूर में जो जन सभा है यह एक मैसेज है आगामी चुनाव के लिए जिस तरह से यहां पर जो पब्लिक है आम पब्लिक से लेकर पूरे यह हमारे देश के और विश्व गुरू के रूप में हमारे देश के परदान मंतरी भी है तो लोगों का उस्सा इस तरह से बन रहा है जैसा कोई मेला लग रहा हो यह हमारे देश की प्रदान मंत्रे की चवी और देश वाशियों का उनके परती प्रेम दर्शाता है और 33 परशन आरेक्शन दिये बाद में महिलाओं की संके यहाँ पर ज्यादा देखी जा रही है और युवा हमेशा साथ में रहा है और बागी सभी वर्कों की लोग यहाँ पर आएं और वो आज 2023 के जो चुनाव वोंगे विदान सभा के उस विदान सभा में कांग्रेस सरकार को उखाड फैक केंगे यह एक मैसेज है सीदा सीदा हम माननी है प्रदान मंतरी जी नरेंदर मोदी जी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं कि उन्होंने आज जो महिला बंदन बिल पास किया है उसके लिए महिलाएं अधिक से अधिक संख्या में यहां आई है उनका धन्यवादेना चाती है कि अब देश की राजनीती और देश को समालने का जो 33% जिम्मा महिलाओं को दिया है उसके लिए वो बहुत बहुत धन्यवाद देती है और आज पांडाल की और पूरी विवस्ताओं की जिमेदारी सर्फ और सर्फ महिला कारेकरताओं पर है और महिलाएं ये बहुत दिनों से जो महिलाओं ने कुंठा जेली है जो पिछरापन देखा है उसको मोदी जी ने खत्म किया है और आज बहुत ही गोरों का विशे है कि आज भारत की महिला एक शशक्त महिला बनने जा रही है उसका पहला कदम मोदी जी ने आज शुरू कर दिया है उसपे 2023 के चुनाओं और 2024 के चुनाओं में क्या फर्क देखने को मिलेगा जो पूर में चुनाओं होए हैं अब जो होने वाले उनकी बात सही से रख सकेंगी महिला को जो अस्थान मिलना चाहिए वो अब जरूर मिलने लगेगा राहूल गांदी जी ने कहा है कि मोधी जी दस साल बाद महिला अरक्षन देने और हम चाहते कि आज ही हो देखे अगर राहूल गांदी जी को या उनकी पारटी को महिला अरक्षन देना होता तो 27 सालों से ये जो बिल है दूल नहीं पांग रहा होता अगर नरेंद्र मोधी जी नहीं होते तो महिलाओं के बारे में कोई विचार नहीं करता जब आज नरेंद्र मोदी जी बिल लेकर आए है तो कॉंग्रेस तिल मिला गई है कि ये उन्होंने क्या कर दिया कभी कॉंग्रेस चाहती नहीं थी कि महिलाओं का भला हो कितने लाखों की संक्या यहां आने वारी है कितने लाखों की पूरी धरती है दादिया की ये बीजेपी के समर्थ को और बीजेपी के कारेकरताओं से बढ़ने वाली है और अब राजस्तान का ये मैसेज है कि भारतिये जनता पार्टी का कमल राजस्तान में खिलने वाला है और जल्द ही पूरे राजियों में भारतिये जनता पार्टी का कमल खिलेगा